बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग global financial system के बारे में पढ़ेंगे कि उसमें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हुई हैं वो किस किस्म की डेवलपमेंट्स हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। Global financial system, global financial system क्या होता है? Global financial system वो सिस्टम होता है जिस सिस्टम के ज़रिए से इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर ट्रेड होती है। इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर जो एक्सपोर्ट्स और इम्पोर्ट्स होती हैं, इंटरनेशनल सिस्टम में करेंसी का यूज़ होता है और कौन सी करेंसी की वैल्यू कितनी होगी और वो कौन कौन से तरीके हैं जिसके ज़रिए से जो स्टेट्स हैं वो किस तरह से किन रूल्स के तहत अपनी इम्पोर्ट्स को ब्लॉक इम्पोर्ट्स को अपने मुल्क में ब्लॉक कर सकते हैं और एक्सपोर्ट्स को भेज सकते हैं और कौन किस मुल्क पे कैसे सैंक्शंस लग सकती हैं, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो dominance of the dollar after Bretton Wood collapse, जब ब्रेटन वुड कोलैप्स हुआ तो उसके बाद जो डॉलर था उसकी सुपरमेसी आ गई, क्योंकि डॉलर ही वो करेंसी थी जिसके ऊपर कॉन्फिडेंस था पूरी वर्ल्ड का कि ये ऐसी करेंसी है जो कोलैप्स नहीं कर सकती। यानी अमेरिकन सिस्टम के ऊपर, अमेरिकन जो करेंसी थी, जो अमेरिकन डॉलर था, उसके ऊपर लोगों का इतना कॉन्फिडेंस था स्टेट का कि उन्होंने ये समझा कि जितने भी इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के लिए जो पैसे भरे जाएं वो डॉलर के अंदर भरे जाएं, क्योंकि उनको ये था कि ये जो करेंसी है ये कोलैप्स नहीं कर सकती अमेरिकन पावर की वजह से। तो अमेरिकन की जो डॉलर है इसकी डोमिनेंस होगी ब्रेटन वुड जब कोलैप्स हुआ तो। It accorded power to the United State of America to sanction adversaries. इसने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को ये पावर दी, डॉलर के इस्तेमाल ने पावर दी, क्योंकि डॉलर अमेरिकन करेंसी है, कि वो किसी भी कंट्री को जो उसके इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ काम करे इंटरनेशनल सिस्टम में, यानी उसके पॉलिटिकल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ काम करे तो उसको सैंक्शन कर दे। फॉर एग्जांपल इराक पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने सैंक्शंस लगाई थी। साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड रिजीम था तो 1977 में साउथ अफ्रीका पे भी सैंक्शंस लगाई थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, क्योंकि वहाँ पे अपार्थाइड रिजीम था। लेकिन ये सैंक्शंस बहुत ही आ, ये अच्छी नहीं होती। क्यों अच्छी नहीं होती? अगर आप एक किताब पढ़ें जो कि इसी सैंक्शन इराक के ऊपर सैंक्शंस पे लिखी हुई है, तो उसमें ये लिखा हुआ था, मैंने पढ़ा, मुझे किताब का नाम भूल गया, तो उस किताब में ये लिखा हुआ था कि जो सैंक्शंस होती हैं, सैंक्शंस में जो रिस्पॉन्सिबल लोग होते हैं, फॉर एग्जांपल सैंक्शंस तब लगते हैं जब आप ये देखते हैं कि जो लीडरशिप है उसकी जो पॉलिसीज़ हैं वो इंटरनेशनल सिस्टम को ख़तरा लायक है, उससे वो पीस को सपोर्ट नहीं करती। तो उस किताब में ये लिखा हुआ था कि इराक की सैंक्शंस ने सद्दाम हुसैन को कुछ नहीं किया, यानी सद्दाम हुसैन और उसका जो टोला था, उसकी बाथ पार्टी थी, उसको कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ उसका।
और सारा का सारा जो सैंक्शंस का इम्पैक्ट था वो लोवेस्ट स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी को हुआ, लोवेस्ट स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी को हुआ। उसकी क्या वजह है? क्योंकि अल्टीमेटली सैंक्शन से सफ़र कौन करते हैं? जो निचला तबका है, जो लोअर तबका है, उसको फेस करनी पड़ती है डिफ़िकल्टी। इंपोर्ट बंद हो जाती हैं, आपकी एक्सपोर्ट ख़त्म हो जाती है और कंट्री को इकॉनमिक मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं। तो ये सैंक्शंस के बारे में भी हमने देख लिया है कि सैंक्शन जो है वो अच्छी नहीं होती। तो तो अमेरिकन को ब्रेटन वुड के कोलैप्स ने ये पावर दी कि उन वो अपने डॉलर का इस्तेमाल करके वो मुल्क जो उनके ख़िलाफ़ काम करते उनको सैंक्शंस कर सके। क्या अमेरिकन की ये मोनोपली आज मैनस में है? क्या उसको ख़तरा है? तो हम इसको देखते हैं। Rise of international digital system. आज लोग डिजिटल करेंसी के बारे में देख रहे हैं कि कोई ऐसी इंटरनेशनल करेंसी बना दें कि जो कि डिजिटल हो, जो कि किसी के कंट्रोल में ना हो, ठीक है, या फिर वो करेंसी हो जो डॉलर से अलग हो, क्योंकि अमेरिका ने मिसयूज़ भी किया है और अब अमेरिका के कंपेटिटर्स भी इंटरनेशनल सिस्टम में राइज़ हो गया है, जैसे चाइना, चाइना का राइज़ हो गया है, और जैसे रशिया, रशिया अब दोबारा रीअसर्ट कर रहा है अपनी पावर को, और इंडिया का भी राइज़ है। ब्रिक्स के कंट्रीज़ हमने देखे कि उनकी जो इकॉनमी है वो राइज़ करने की तरफ गई और वो पांच कंट्रीज़ हैं उन पे मुश्तमिल जो है वो एक ब्लॉक है। तो अब एक करेंसी आई है, Renminbi करेंसी है, Renminbi. तो ये करेंसी कितनी है? पाकिस्तान में एक Renminbi जो है वो 25 डॉलर का, और ये चाइना की डिजिटल करेंसी है। It is a China's digital currency, China की ये डिजिटल करेंसी है। अब चाइना ने युआन को क्यों नहीं किया? क्योंकि युआन के ऊपर जो इंटरनेशनल सिस्टम के लोग हैं उनका कॉन्फिडेंस बहुत कम है। तो अमेरिका तो चाइनीज़ ने एक डिजिटल करेंसी इंट्रोड्यूस करवाई है और उम्मीद ये है कि फ्यूचर के अंदर ये Renminbi जो है ये क्या होगी, ये इंटरनेशनल करेंसी होगी। अब इससे क्या होगा, अमेरिका की पावर कम हो जाएगी सैंक्शंस लगाने की, जो कि हमें ऑलरेडी नज़र आ रहा है कि अमेरिका की पावर कम होगी। फॉर एग्जांपल ईरान भी अमेरिकन सैंक्शंस को इवेड कर रहा है। किसकी वजह से इवेड कर रहा है? चाइना की वजह से इवेड कर रहा है। इसी तरह से बहुत सारे ममालिक और भी कोई अल्टरनेटिव देखने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे अभी अभी पाकिस्तान ने कहा कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की जो ट्रेड है वो रुपीज़ में होगी, वो डॉलर्स में नहीं होगी। तो ये कमी, ये जो है वो एक साइन दिखाई दे रहा है कि अमेरिकन जो फाइनेंशियल मोनोपोली है उसको आहिस्ता आहिस्ता एक डेंट पड़ना शुरू हो गया। मुझे उम्मीद है कि ये आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। शुक्रिया।